कुछ दिनों से आप सभी लोग जरूर देख रहे होंगे कुछ ऐसी तस्वीरें जिसे देखकर आप समझिए कि जिसमें भी थोड़ी इंसानियत होगी, मानवता होगी, उसका दिल अंदर तक झकझोरा जरूर होगा, उसे दुख जरूर पहुँचा होगा। आप समझ रहे हैं कि हमारे सिस्टम जो भी सरकार की व्यवस्थाएँ रही हैं या फिर आप समझिए कि स्वास्थ्य व्यवस्थाएँ जो भी रही हैं, उनका फेलियर तो रहा ही है, लेकिन हम समझिए कि हमारा जो भावनाएँ जुड़ी रही हैं वो भी आजकल आप देख रहे हैं कि इंसानियत का हद पार कर रही हैं, एक तरह से हैवान बनते जा रही हैं। आजकल आप देख रहे होंगे कि कई बॉडी को मतलब डेथ बॉडी मतलब आप सोचिए लाशों को बालू में दफनाया जा रहा है, नदियों में बहाया जा रहा है। मतलब हम लोग इतने निर्दयी हो गए कि मतलब आप समझिए कोई भावनाएँ नहीं जुड़ी हुई हैं। आप सभी लोग जानते होंगे हमारी संस्कृति तो वो रही है जिसमें हम लोग एक दूसरे से जुड़े रहे हैं, एक दूसरे के दुख को अपना दुख समझते थे, लेकिन हम लोग कहाँ पहुँच चुके हैं ये भी देखने लायक है। और मैं तो कहता हूँ कि आप सोचिए अगर किसी को किसी की डेथ हो जाती है और आपके पास उसे दफना उसे या यानी कि उसका अंतिम संस्कार करने के लिए कोई जगह नहीं है, तो उसके द्वारा कमाई गई जो भी प्रॉपर्टी है, जो भी दौलत है, उसे भी गंगा में बहा दीजिए। तब आप ऐसा नहीं करेंगे। तो घर वाले अगर बहा रहे हैं, इस तरह का काम कर रहे हैं, तो मुझे लगता है उनमें थोड़ी भी इंसानियत तो होनी चाहिए। खैर छोड़िए, लेकिन आप देखेंगे कि इस तरह की अगर भेदभाव होते हैं तो आपने देखा होगा ये एक हमारा राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है, तो ये एक्शन में भी आया हुआ है और इसने कई एक तरह से निर्देश भी दिए हुए हैं। तो हाल ही में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने केंद्र और राज्य सरकारों को कोविड नाइन्टीन महामारी से मरने वालों की गरिमा बनाए रखने के लिए कानून बनाने के लिए कहा है। और आज आप समझिए कि ये भी देखकर दुख होता है कि जब हमारे यहाँ कहीं गाय और इस तरह के पशुओं की डेथ होती है, कोई कर देता है, तो उसमें आप देखते हैं कितना बवाल खड़ा होता है। लेकिन आजकल वो भी संगठन नहीं दिखाई दे रहे हैं जो अपने आप को हिंदू कहते रहते हैं या क-, किसी और धर्म से जोड़ते रहते हैं। आप सभी लोग जानते हैं कि हमारे हिंदू धर्म में मतलब पूरा एक तरह से प्रक्रिया होती है अंतिम संस्कार की, लेकिन आपको आजकल कहीं कोई नहीं दिखाई दे रहा होगा। केवल अपना एक तरह से अपना बवाल करना, खड़ा करना, अपने आप को चर्चा में बनाए रखना, इन सब का काम रहता है। मैं पहले भी आप लोगों से कई बार बोला हूं कि आज के राजनेताओं की तुलना आप लोग आज़ादी के समय के नेताओं से नहीं कर सकते हैं। आज के जो भी सामाजिक सुधार, जो भी संगठन हैं इस तरह के आपके धार्मिक संगठन हैं, इनकी तुलना आप लोग आज़ादी के पहले के संगठनों से नहीं कर सकते हो। उनका एक कोई उद्देश्य हुआ करता था समाज के लिए। आज के स-, जो भी धार्मिक संगठन बने हुए हैं, इनका उद्देश्य इतना बचा हुआ है कि एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाइए और मारकाट करवाइए।
वरना आप समझिए कि हिंदू संगठन है, ये भी तो अंतिम संस्कार में कुछ योगदान कर सकते थे। अब काफ़ी लोग बढ़ चढ़ के हिस्सा भी ले रहे हैं, अच्छी बात है, लेनी भी चाहिए, ठीक है। और याद रखिए, इससे राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग से कई बार आपकी परीक्षाओं में भी क्वेश्चंस डायरेक्ट पूछ लेता है, ठीक है। तो इसमें आपने देखा है, और वर्तमान में देश में कोविड नाइन्टीन महामारी की दूसरी लहर चल रही है और इसके इससे भारी संख्या में लोग मारे जा रहे हैं। और इस भी इसी बीच कई राज्यों में शवों को नदियों में फेंके जाने या फिर आपने देखा होगा बालू में दबाए दबाने जैसे कई मामले सामने भी आए हैं। और इन्हीं रिपोर्ट्स को संज्ञान में लेते हुए राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने केंद्र और राज्य सरकारों को कोविड नाइन्टीन महामारी से मरने वालों की गरिमा बनाए रखने के लिए कानून बनाने के लिए कहा है। आप समझ सकते हैं कि जिंदा रहते हुए ना हॉस्पिटल मिल पाया, स्वास्थ्य व्यवस्थाएं मिल पाई और ना अंतिम संस्कार के लिए जगह मिल पाई। इससे आप समझिए, इससे मानव की ज़िंदगी कितनी बुरी हो सकती है। रा, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने केंद्र सरकार के गृह मंत्रालय, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय आदि के अलावा सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की सरकारों को विस्तृत एडवाइजरी भेजी है। और इस एडवाइजरी में कहा है कि संविधान के अनुच्छेद 21 में न केवल जीवित व्यक्तियों पर बल्कि मृतकों के लिए भी लागू है और इसलिए मृतकों के अधिकारों की रक्षा करना और सब पर अपराध को रोकना सरकार का कर्तव्य है। लेकिन आजकल आप देख रहे हैं कि सरकार भी गायब है। अगर सरकार ने पहले से ही कुछ व्यवस्थाएँ ठीक की होती तो आज ये परिस्थिति ही नहीं बनती। पहली जब आपने देखा है कि लहर खत्म हुई कोरोना की, तो हम लोगों ने पार्टियाँ शुरू कर दी। एक तरह से आप कह सकते हैं कि उतना ही जिम्मेदार हम लोग हैं इस दूसरी लहर के लिए जितना कि सरकार है। ना तो सरकार ने कुछ सीख ली, ना ही हम लोगों ने कुछ सीख ली। उसी में आप देख रहे हैं कितने बड़ी संख्या में कोरोना पॉजिटिव केस भी आ रहे हैं और एक बहुत बड़ी संख्या में लोगों की डेथ भी हो रही है। अब शायद हम और आप नहीं समझ सकते हैं इसको। शायद आप समझिए कि जिस परिवार में कोई एक कमाने वाला हो, उसके जगह अपने आप को देखिए उस परिवार में, शायद तभी हमें एक तरह से एहसास हो सकता है। वो कहते हैं ना कि दूसरे का दर्द हमें सिर्फ मजाक लगता है, और वही दर्द जब हमारे ऊपर बीतता है तब हमें मालूम चलता है कि हाँ ये भी दर्द था। इसके अलावा एडवाइजरी में आयोग ने यह भी सिफारिश की है कि परिवहन के दौरान सामूहिक अंत्येष्टि, दाह संस्कार या शवों का ढेर नहीं होना चाहिए, क्योंकि यह मृतकों की गरिमा के अधिकार का उल्लंघन है। और राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के बारे में अगर हम बात करें तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग एक स्वतंत्र स्वतंत्र वैधानिक संस्था है, जिसकी स्थापना मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के प्रावधान के तहत 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को की गई थी। इसका मुख्यालय आपको नई दिल्ली में देखने को मिलेगा और यह संविधान द्वारा दिए गए मानवाधिकार जैसे जीवन का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार और समानता का अधिकार आदि की रक्षा करता है और उनके प्रहरी के रूप में कार्य भी करता है। और आपने देखा होगा हमारे संविधान के भाग तीन में आपको मौलिक अधिकार दिए गए हैं।
और याद रखिए, आपके मौलिक अधिकारों की रक्षा आपका सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट भी कर सकता है, लेकिन आपको देखिए वहाँ याचिका लगानी होगी। आर्टिकल 32 के तहत आप लोग सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, आर्टिकल 226 के तहत आप लोग हाई कोर्ट जा सकते हैं। ठीक है, मानवाधिकार, मानवाधिकार की बात करें हम लोग तो संयुक्त राष्ट्र यूएन की परिभाषा के अनुसार ये अधिकार जाति, लिंग या राष्ट्रीयता, भाषा, धर्म या किसी अन्य मानव आधार पर भेदभाव किए बिना सभी को प्राप्त हैं। और मानव अधिकारों में मुख्यतः जीवन और स्वतंत्रता का अधिकार, गुलामी और यातना से मुक्ति का अधिकार, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार और काम एवं शिक्षा का अधिकार, ये सभी आपके शामिल हैं। और इस अनुच्छेद इक्कीस से भी, इक्कीस से भी आपके कई बार क्वेश्चंस बन चुके हैं। आपके सिविल सर्विस के प्रीलिम्स में भी कई बार क्वेश्चंस आ चुका है और स्टेट पीसीएस में और वनडे एग्जाम में भी कई बार पूछ लेता है। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 ये क्या कहता है? प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण प्रदान करता है। और इस अनुच्छेद में कहा गया है कि किसी व्यक्ति को उसके प्राण या फिर दैहिक स्वतंत्रता से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार ही वंचित किया जाएगा, अन्यथा बिल्कुल नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने अपने कई मामलों के द्वारा अनुच्छेद 21 की सूक्ष्म व्याख्या भी की है और इसमें कई अधिकारों को शामिल भी किया है। इसके व्यापक बनाया गया, जैसे आप देख सकते हैं कि जीवन जीने का अधिकार, निजता का अधिकार, स्वच्छ पर्यावरण का अधिकार, स्वास्थ्य का अधिकार, त्वरित सुनवाई का अधिकार, अमानवीय व्यवहार के विरुद्ध का अधिकार और निष्पक्ष सुनवाई का अधिकार। देखिए आप लोग देखेंगे स्वास्थ्य का अधिकार भी इसमें शामिल है, लेकिन आप देख रहे हैं कि स्वास्थ्य व्यवस्था की हालत क्या पड़ी पड़ी हुई है। ठीक है, कोई भी व्यक्ति बिना किसी भेदभाव के इन अधिकारों को प्राप्त करने का हकदार भी होता है। लेकिन आप देखते हैं कि बहुत सारे अधिकार आपको दिए गए हैं, संविधान में भी दिए गए हैं, लेकिन उन्हें मिलता कितने लोगों को है वो अधिकार, कितने लोग अपने अधिकारों का उपयोग कर पाते हैं, ये भी आप सभी लोग भली भांति जानते होंगे। खैर छोड़िए पड़ी, मतलब आप सोचिए कि हम लोग कहाँ चले जा रहे हैं। समय के हिसाब से तो हम लोग आगे जा रहे हैं, लेकिन आप सोचिए मानवता और इंसानियत के हिसाब से हम लोग बहुत पीछे चले जा रहे हैं। कल ही आज ही न्यूज़पेपर में मैं पढ़ रहा था कि दिल्ली में रहने वाले किसी बूढ़े व्यक्ति की कोरोना नहीं, कोरोना से नहीं, वैसे नॉर्मल तरीके से डेथ होती है उसकी। उसका बेटा कहीं रहता है बाहर, उसे बुलाया गया तो उस बेटे ने आने से मना कर दिया। आप समझ सकते हैं कि इतना मतलब इंसानियत की हद पार गिर सकती है कि अपने मतलब बाप के लिए दफनाने के मतलब अंतिम संस्कार के लिए भी टाइम नहीं है तुम्हारे पास। अभी दूसरी तरफ आप देखिए कि अगर उसकी प्रॉपर्टी डली होती कुछ तो तुरंत कितनी भी मुसीबत होती तुरंत चले जाते। खैर भगवान देखिए अब क्या करता है, आने वाले दिनों में आप भी, आपका भी हाल वही होगा, बूढ़े तो आप भी होंगे। हो सकता है कि आपने जो अपने अपने जो भी लोगों के साथ किया वो आपको भी देखने को मिले, इसमें कोई दोहरा भी नहीं है। वो कहते हैं ना कि जो बोओगे वही काटोगे, लेकिन कब काटोगे इसमें टाइम लगता है।
खैर छोड़िए, कम से कम अभी देखिए वो परिस्थिति बनी हुई है कि हिम्मत देना जरूरी है और सभी बुराइयाँ भूल कर कम से कम अभी तो अपने लोगों को हिम्मत दीजिए, क्योंकि ये संकट की घड़ी चल रही है। दुश्मनी दो सब कुछ बाद में रख लेना, कम से कम अभी तो कम से कम छोड़ दीजिए। कब किसका अंतिम दिन हो कोई कह भी नहीं सकता है। और इसके लिए पूरी ज़िंदगी अगर हम लोग रहे तो पूरी ज़िंदगी भर नफरत करते रहना, अपना काम करते रहना। अभी तो फिलहाल ध्यान रखिए अपना और परिवार का और आसपास के लोगों का भी अच्छे से बने रहिए सही, ठीक है।